Hello students, I am Dr. Sarita Khandelwal, Assistant Professor in Chemistry. Student, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपके सिलेबस की लास्ट यूनिट पढ़ रहे हैं और जिसमें कि है नाइट्रोजन कंपाउंड्स। नाइट्रोजन कंपाउंड्स में अब तक हमने एक महत्वपूर्ण फंक्शनल ग्रुप नाइट्रो कंपाउंड्स की स्टडी कर ली है। आज से हम दूसरा एक महत्वपूर्ण फंक्शनल ग्रुप है नाइट्रोजन कंटेनिंग, जो कि है एमीन्स, उसका स्टडी स्टार्ट करते हैं। उसमें हम सबसे पहले देखेंगे एमीन्स की संरचना व नॉमेनक्लेचर। क्या होती है एमीन्स? बच्चों, अमोनिया जो गैस होती है उसको सब आप अच्छे से परिचित हैं, उसके केमिकल फॉर्मूले से अच्छे से परिचित है। एन एच थ्री को अमोनिया कहा जाता है, ठीक है। तो अमोनिया को एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणु का कार्बनिक समूह द्वारा विस्थापन करने पर बना हुआ यौगिक एमीन कहलाता है। मतलब एन एच टू में एन एच थ्री जो अमोनिया है इसमें तीन हाइड्रोजन है। अगर इन तीन हाइड्रोजन को हम एल्काइल ग्रुप या एराइल ग्रुप से रिप्लेस कर देते हैं तो हमें अमीन्स प्राप्त होते हैं। तो एक तरीके से जो अमोनिया है उसी से हमें अमीन्स प्राप्त होते हैं, ठीक है। यदि जो हम अगर फंक्शनल ग्रुप जो एच है उसको हम एल्काइल ग्रुप से रिप्लेस करेंगे तो हमें एलिफेटिक अमीन्स मिलेंगे, और एराइल ग्रुप जैसे सी सिक्स एच फाइव से रिप्लेस करेंगे तो हमें एरोमेटिक एमीन्स मिलेंगे। तो पहले तो आपको समझ में आया कि अमोनिया से हाइड्रोजन रिप्लेस करने पर आपको क्या मिलते हैं, एमीन्स मिलते हैं। एमीन्स दो तरह के हो सकते हैं, एलिफेटिक, एरोमेटिक। अगर एल्काइल ग्रुप, अगर जो रिप्लेस करने वाला कार्बनिक ग्रुप है वो एल्काइल है तो एलिफेटिक अमीन मिलेगा, और अगर एराइल है तो एरोमेटिक अमीन्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब अमोनिया में बच्चों तीन हाइड्रोजन है, एक एक करके इनको किस प्रकार के जो कार्बनिक समूह है उससे रिप्लेस किया जाता है उस आधार पे एमीन्स तीन तरह के हो सकते हैं बेसिकली। फर्स्ट है प्राइमरी एमीन, इसमें एक हाइड्रोजन परमाणु को एल्काइल या एराइल ग्रुप से रिप्लेस किया जाता है, मतलब सिर्फ तीन में से एक को रिप्लेस किया जाता है, तो हमें जो मिलता है उसे प्राइमरी अमीन्स कहते हैं। अगर एलिफेटिक अमीन मिल रहा है तो इसे आर एन एच टू कहेंगे, और एरोमेटिक अमीन मिल रहा है तो इसे A R N H two से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। दोनों में अगर फंक्शनल ग्रुप की बात करें तो क्या हो गया, functional group N H two, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए ये क्या हो गया, ए, एक अल्काइल ग्रुप क्या है, मिथाइल, तो ये हो गया मिथाइल अमीन या अमीनो मेथेन। दूसरा है आइसोप्रोपाइल ग्रुप लिया तो आइसोप्रोपाइल अमीन आईयूपैक में इसे कहेंगे टू अमीनो प्रोपेन, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, एनिलिन, एनिलिन को अमीनो बेंजीन कहते हैं आईयूपैक नोमेनक्लेचर में। तो ये जो तीनों हैं ये क्या है, प्राइमरी अमीन है। ऊपर वाले जो दो हैं वो एलिफेटिक अमीन है, और सबसे जो लास्ट एग्जांपल है वो एरोमेटिक अमीन है, ठीक है।
अब हम, हम देखते हैं सेकेंडरी अमीन्स क्या होता है। सेकेंडरी अमीन में दो हाइड्रोजन परमाणु को रिप्लेस किया जाता है, ठीक है, एल्काइल या एराइल समूह से। इनमें अगर मैं फंक्शनल ग्रुप की बात करूं तो एन एच जो होता है वो फंक्शनल ग्रुप होता है और इसे इमिनो कहा जाता है, ठीक है। प्राइमरी अमीन में कहते हैं हमने एमिनो, इधर कहा जाता है इमिनो। एग्जाम्पल देखिए बच्चों, फर्स्ट जो एग्जाम्पल है उसमें दो मिथाइल ग्रुप से हाइड्रोजन को रिप्लेस किया गया है। इसका जो नाम है इसे हम साधारण नाम अगर हम इसे देते हैं तो इसे डाईमिथाइल अमीन कहते हैं। आयुपैक नेम जो है वो एन मिथाइल अमीनो मिथेन हो गया, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल जो है उसको आप देखिए, इसमें एक हाइड्रोजन को तो एल्काइल से रिप्लेस किया गया है और दूसरे हाइड्रोजन को एराइल समूह से रिप्लेस किया गया है, तो इसका नाम है एन मिथाइल एनिलिन, ठीक है। आयुपैक नेम अगर हम इसे देते हैं तो एन मिथाइल अमीनो बेंजीन कहते हैं, एन मिथाइल अमीनो बेंजीन। अब हम बात करेंगे टर्शरी एमीन की। अमोनिया के तीनों हाइड्रोजन को अगर हम रिप्लेस कर दें तो हमें टर्शरी एमीन प्राप्त होता है। इसका जो इमिनो जो क्रियात्मक समूह होता है वो सिंगल नाइट्रोजन है, उसकी तीन वैलेंसी एल्काइल ग्रुप से सेटिस्फाई होती है, तो इसे टर्शरी नाइट्रोजन कहते हैं। अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूं तो पहला एग्जाम्पल में ट्राई मिथाइल अमीन है क्योंकि तीन मिथाइल ग्रुप है, आयुपैक में इसे N N dimethyl amino methane कहते हैं, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल में एक तो एराइल ग्रुप है, दो मिथाइल ग्रुप है। साधारण तौर पे इसे एन एन डाईमिथाइल एनिलिन कहते हैं और अगर मैं इसका आयुपैक नेम दूं तो N N dimethyl amino benzene होगा, ठीक है। तो ये तो हो गए प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अमीन्स के एग्जाम्पल। यदि किसी एरोमेटिक समूह में एमिनो समूह बेंजीन के साइड वाले में जुड़ा है तो उसे एलिफेटिक अमीन कहा जाएगा। बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल में देखिए जो एन एच टू ग्रुप है वो बेंजीन रिंग से सीधे नहीं जुड़ा है, बेंजीन रिंग से जो एल्काइल ग्रुप है उससे जुड़ा है, तो ये एक एलिफेटिक अमीन है, ये एरोमेटिक अमीन नहीं है। एरोमेटिक अमीन तभी होता है जब एमिनो ग्रुप या नाइट्रोजन वाला जो ग्रुप है वो सीधे बेंजीन रिंग से जुड़ा हो, सीधे बेंजीन रिंग से जुड़ा हो, ठीक है। ये, ये जो मैंने बनाया है इसे हम एरोमेटिक अमीन कह सकते हैं, लेकिन ये जो एग्जाम्पल दिया गया है ये एक एलिफेटिक अमीन है। अगर ऑब्जेक्टिव में या कहीं आए पूछे तो आपको इसका ध्यान रखना है। अब हम बात करेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज़। एमीन्स जो फंक्शनल ग्रुप है उसको रखने वाले जो कंपाउंड्स होते हैं उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। पहली जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो एमिनो ग्रुप की फिजिकल प्रॉपर्टी को प्रभावित करने वाला कारक है वो है एमिनो ग्रुप के द्वारा बनाए जाने वाला हाइड्रोजन बॉन्ड।
बच्चों, फर्स्ट प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन्स जो होता है, जिसका जो फॉर्मूला होता है एन एच टू या एन एच, इनमें हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है और प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन ये दोनों ही क्या बना सकते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण कर सकते हैं। चूँकि टर्शरी अमीन जो होता है उसमें नाइट्रोजन के पास हाइड्रोजन प्रेजेंट ही नहीं रहता है, इसलिए टर्शरी अमीन जो होते हैं वो हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनाते हैं। इसीलिए प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अमीन इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती है वो काफ़ी ज़्यादा इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग नेचर पर डिपेंड करती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग मुख्यतः दो प्रॉपर्टीज़ को प्रभावित करते हैं, जिसमें फर्स्ट है मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। बच्चों, प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन में नाइट्रोजन से हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। जिस तरह से अल्कोहल एच बॉन्ड बना सकते हैं, ठीक उसी प्रकार ये जो प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन्स होते हैं वो भी इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड बना सकते हैं। मतलब दो एमीन कंपाउंड्स होते हैं वो आपस में एच बॉन्ड से जुड़े हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा होता है। आपको मैंने जब एच बॉन्डिंग पढ़ाई थी अल्कोहल में, तभी मैंने आपको बताया था कि अगर फंक्शनल ग्रुप ओ एच है, एन एच टू है, एच एफ है, तो इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है। मतलब अगर हाइड्रोजन नाइट्रोजन से, ऑक्सीजन से, फ्लोरीन से जुड़ा रहता है तो हाइड्रोजन बॉन्ड बनने की संभावना होती है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी बॉन्ड में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है। क्योंकि इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है और इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है, यही कारण है कि इनके बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट के जो मान होते हैं वो हाई होते हैं। अगर मैं इनके जो संगत हाइड्रोकार्बन की बात करूँ तो इनके कंपैरिजन में इसके जो बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट हाई होते हैं। यहाँ पे आपको एग्जाम्पल भी दिखाया गया है। देखिए प्राइमरी अमीन में किस तरह से एच बॉन्डिंग बन रही है, सेकेंडरी अमीन में एच बॉन्डिंग किस तरह से बन रही है, और आप देख रहे हैं टर्शरी बॉन्ड अमीन में कोई एच बॉन्डिंग नहीं बन रही है। बच्चों, चूँकि प्राइमरी अमीन में दो हाइड्रोजन जुड़े रहते हैं तो यहाँ नंबर ऑफ एच बॉन्ड ज़्यादा होते हैं, सेकेंडरी में कम होते हैं और टर्शरी में तो एच बॉन्डिंग पाई ही नहीं जाती है। तो अगर मैं अमीन्स कंपाउंड्स के हायर बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट की बात करूँ तो उसका कारण आप देंगे कि इनमें इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है। अगर मैं अल्कोहल से कंपैरिजन करूँ बच्चों, तो अल्कोहल में जो इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। क्यों? क्योंकि अल्कोहल में हाइड्रोजन ऑक्सीजन से जुड़ा रहता है और नाइट्रोजन की तुलना में ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है। तो हाइड्रोजन जिस एटम से जुड़ा है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग की प्रोबेबिलिटी होगी, पॉसिबिलिटी होगी। तो अगर मैं एमीन्स और अल्कोहल की बात करूँ, करस्पॉन्डिंग अल्कोहल और एमीन्स की, है ना, तो उसमें अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, एमीन्स का कम होगा। क्यों? क्योंकि अल्कोहल में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग पाई जाती है। यहाँ पे आप एग्जाम्पल देखिए, यौगिक जैसे प्रोपेन है, उसका जो प्रोपेन है उसका boiling point minus forty two degree है, फिर इथाइल अमीन का sixty sixteen point six degree centigrade है, डाईमिथाइल अमीन का seven point four degree centigrade है और इथेनॉल का सेवेंटी एट डिग्री सेंटीग्रेड है। तो आप देख रहे हैं कि प्रोपेन से जब हम इथेनॉल पे जा रहे हैं तो जैसे जैसे एच बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ बढ़ रही है वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट बढ़ रहा है। प्रोपेन का बॉइलिंग पॉइंट नेगेटिव में होता है, जबकि एथेनॉल जिसका जब अगर हम इनके अणुभार की बात करें, अणुभार भी बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट को प्रभावित करता है, लेकिन चारों एग्जाम्पल में आप देखेंगे कि अणुभार लगभग लगभग सेम है। प्रोपेन का चवालीस, इथाइल अमीन का फोर्टी फाइव, डाईमिथाइल अमीन का फोर्टी फाइव, एथेनॉल का फोर्टी सिक्स। अणुभार मॉलिकुलर वेट समान होने पर भी बॉइलिंग पॉइंट इथेनॉल का काफ़ी ज़्यादा है और डाईमिथाइल अमीन और इथाइल अमीन का भी प्रोपेन से ज़्यादा है। तो आप देखेंगे इसका कारण जो है वो है आ, क्या कारण है बच्चों? एच बॉन्डिंग। ठीक है, इसी प्रकार एरोमेटिक अमीन्स के जो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट भी होते हैं वो समान अणुभार वाले हाइड्रोकार्बन की तुलना में ज़्यादा होते हैं। हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं, ऑर्थोटॉल्यूडिन, ऑर्थोजाइलिन, मेटाटॉल्यूडिन, मेटाजाइलिन, पैराटॉल्यूडिन, पैराजाइलिन। इनके जब आप अणुभार देखेंगे 107, 106, 107, 106, 107, 106, तो इन सारे कंपाउंड्स के जो मॉलिक्यूलर वेट है वो लगभग समान है। लेकिन आप देखिए मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी वेरी कर रहा है। आप देखिए जाइलिन है वो हाइड्रोकार्बन है, ये एच बॉन्ड नहीं बना सकता, जबकि ऑर्थोटोल्यूडिन एच बॉन्ड बना सकता है। तो जाइलिन का बॉइलिंग पॉइंट कम है, जबकि टॉल्यूडिन का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है। तो जो जो एच बॉन्ड बना सकते हैं आप देखेंगे कि उनके बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है, और जो एच बॉन्ड नहीं बना सकते उनके बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट कम होते हैं। तो आपने अभी फर्स्ट जो प्रॉपर्टी देखी एच बॉन्ड से प्रभावित होती है, वो देखी कि किस तरह से मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट प्रभावित होते हैं। सेकंड है सॉल्युबिलिटी। जितने भी एलिफेटिक अमीन्स हैं प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी, वो सब वाटर में सॉल्युबल होते हैं, क्योंकि सभी में नाइट्रोजन पर लॉन पेयर पाया जाता है जो जल के साथ एच बॉन्ड बना सकते हैं। ठीक है, अल्कोहलों को जब अमीनों में घोला जाता है तो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की संभावना तो होती है, परंतु जल की तुलना में कम एच बॉन्ड पाया जाता है। मतलब अगर हम एमीन को वाटर में सॉल्यू घोलते हैं या अल्कोहल में घोलते हैं तो एमीन्स जो होते हैं वो वाटर में ज़्यादा अच्छे से एच बॉन्ड बना पाते हैं, अल्कोहल्स में एच बॉन्ड अच्छे से नहीं बना पाते। क्यों? क्योंकि अल्कोहल के मॉलिक्यूल में पहले ही इतने स्ट्रॉन्ग एच बॉन्ड होते हैं, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, मैंने आपको बताया था। उनको तोड़कर नए एच बॉन्ड बनना एमीन और अल्कोहल मॉलिक्यूल के बीच में वो संभव नहीं होता। जबकि जब एमीन्स को वाटर में घोला जाता है तो एमीन्स और वाटर मॉलिक्यूल के बीच में आसानी से एच बॉन्ड बन जाता है।
तो यही कारण है कि जो अल्कोहलों में एमीन्स वाटर की तुलना में कम सॉल्यूबल होते हैं। उदाहरण के लिए सामान्य ताप पर एन ब्यूटाइल अमीन जल में तो पूरी तरह से सॉल्यूबल है, किंतु एन ब्यूटाइल अल्कोहल में केवल 100 एम एल में 7.9 ग्राम घुलता है। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि एमीन्स वाटर में ज़्यादा सॉल्यूबल क्यों होते हैं, अल्कोहल में कम होते हैं, आप ये बताएँगे कि एमीन्स आसानी से वाटर में एच बॉन्ड बना ले सकता है, एमीन मॉलिक्यूल और वाटर मॉलिक्यूल के बीच में आसानी से एच बॉन्ड बन जाता है। लेकिन जब एमीन्स को अल्कोहल में घोला जाता है तो अल्कोहल के जो मॉलिक्यूल्स है उसमें पहले से ही स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग होती है, तो उनको तोड़कर एमीन से एच बॉन्ड बनाने के चांसेस कम होते हैं। तो यही कारण है कि जो सॉल्युबिलिटी होती है वो वाटर में ज़्यादा होती है। एरोमेटिक अमीनों में बेंजीन वलय की उपस्थिति से हाइड्रोकार्बन जो पोर्शन है, कार्बन पोर्शन है, वो बड़ा हो जाता है, अतः इनकी जो वाटर में सॉल्युबिलिटी होती है वो काफ़ी कम हो जाती है। ये जो कार्बनिक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स है उसमें ज़्यादा सॉल्युबल होते हैं। तो बच्चों ये तो था आपके एच बॉन्डिंग का दोनों प्रॉपर्टी पे प्रभाव, ठीक है। अब basic nature of amino group, अब हम देखते हैं कि जो एमिनो ग्रुप है वो बेसिक नेचर का क्यों होता है। अमीनो में क्या होता है, अमोनिया की तरह अमीनो में भी नाइट्रोजन होता है। नाइट्रोजन पे क्या होता है, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होता है जो कि एक प्रोटॉन को ग्रहण कर सकता है, या कोई भी जो है जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है उसको लोन पेयर दे सकता है। तो जो अमो अमीन्स कंपाउंड्स हैं उनके बेसिक नेचर का जो कारण है वो क्या है, नाइट्रोजन पे लोन पेयर की प्रेजेंस। और इस लोन पेयर के कारण ये चाहे तो प्रोटॉन ले लो या कोई भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज के साथ कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना सकता है। तो यही कारण है कि इस वजह से एमीन्स जो होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं। अब एमीन समूह से जो कार्बनिक समूह जुड़े रहते हैं, एल्काइल या एराइल समूह, वो भी जो बेसिक स्ट्रेंथ है उसको प्रभावित करते हैं। यदि जो कार्बनिक समूह है वो इलेक्ट्रॉन देने वाला है, मतलब प्लस आई प्रभाव दिखा रहा है, तो वो स्टेबल, वो जो बेसिक नेचर है उसको बढ़ा देंगे, क्योंकि नाइट्रोजन को तो देखो लोन पेयर देना है, ठीक है। अगर नाइट्रोजन से जुड़ा कार्बन है वो प्लस आई इफेक्ट दिखाएगा, तो नाइट्रोजन के पास पहले लोन पेयर है, दूसरा कार्बन है उसको और दे रहा है तो वो और आसानी से लोन पेयर दे देगा। तो अगर कार्बनिक समूह जो है वो प्लस आई इफेक्ट दिखा रहा है तो बेसिक नेचर बढ़ जाएगा, और माइनस आई इफेक्ट दिखा रहा है तो बेसिक नेचर कम हो जाएगा। तो ये तो आपने देखा कि बेसिक नेचर का प्रभाव। अब माइनस आई इफ़ेक्ट का जो प्रभाव है वो आप एनिलिन में देखिए। एनिलिन में क्या होता है, night night N H two group होता है वो सीधे एराइल से जुड़ा रहता है। अब इसके जो लॉन पेयर होते हैं वो रिंग में कंजुगेशन में काम आ जाते हैं। तो नाइट्रोजन के तो लॉन पेयर फ्रीली अवेलेबल है ही नहीं, कंजुगेशन में काम आ गए। यही कारण है कि जो एनिलिन है उनका बेसिक नेचर होता है वो एल्काइल अमीन से कम होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो लॉन पेयर होते हैं वो बेंजीन में कंजुगेशन में काम में आ जाते हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो एक ऑर्डर की बात करूँ कि बेसिक नेचर किसमें सबसे ज़्यादा होता है, तो एलिफेटिक अमीन में ज़्यादा होता है, फिर अमोनिया में होता है और एरोमेटिक अमीन में सबसे कम होता है। एलिफेटिक अमीन में सबसे ज़्यादा इसलिए होता है क्योंकि alkyl group plus I effect दिखाते हैं और नाइट्रोजन आसानी से लॉन पेयर देने लग जाता है। अमोनिया में कोई प्लस आई ग्रुप है नहीं और एरोमेटिक अमीन में जो एराइल समूह है वो लॉन पेयर की उपलब्धता को कम कर देता है। तो ये तो हो गया एक सिंपल नाइट्रोजन पे लॉन पेयर होने के के कारण उसका बेसिक नेचर दिखाना। लेकिन बच्चों, सिर्फ बेसिक नेचर होता है वो लॉन पेयर की प्रेजेंस पे डिपेंड नहीं करता है, बल्कि उसकी स्टीरियो, उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है मॉलिक्यूल की, उस पर भी डिपेंड करता है, स्टीरियो केमिस्ट्री पे भी डिपेंड करता है, जिसे हम अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। तो आज के लेक्चर को हम यही ख़त्म करते हैं। अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि किस तरह से स्टीरियो केमिस्ट्री बेसिक नेचर को प्रभावित करती है। Thank you so much students.